यह फ्लावर स्प्ले के थ्रूद से वो इसकाई के आओ क्या व्यू है सुंदर नजारा है जैसा प्रतीत होता है हलो फ्रेंड वेलकम बैक टू माई चैनल आज की इस वीडियो में मैं आप लोग अपना हाउस टूर कराने वाली हूँ वीडियो के दवरान आपको काफी सारे यूनिक चीज़े देखने को मिलेंगी तो वीडियो को इंड तक जरूर देखिएगा चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं यह हमारे हाउस का में इंटरांस चलिए अंदर चलते हैं बिल्कुल अंधेरा है लाइट्स ओन करती हूं मैं यह स्टोरेज कैबिनेट है और यहां पर आप देख सकते हैं दो हेलमेट और एक टर्च है जो कि इमर्जेंसी के लिए है आपको पता ही है कि जापान में अर्थ कि कितना ज्यादा होता है यहां पर अम्रेला रखा हुआ है आप देख सकते हैं य इमर्जेंसी के टाइम फॉलो करने के लिए काफी सारे डाइडेक्शन दिया हुआ है इससे थोरा सा आगे बढ़ने पर यह हमारा बाथरूम इसमें वह सारे फैसिलिटीज एविलेबल है जो कि एक लग्जोरियस बाथरूम में होना चाहिए यह है ट्वालेट यह भी एक ल लिविंग रूम यह फ्लावर कितना खुबसूरत है ना यहां पर सोफा लगा हुआ है मोर्डनिंग या इवनिंग में यहां पर बैटके हम हस्पेंड वाइफ चाय या कॉफी का मजा लेते हैं और साथ ही काफी सारी गौसिप भी होती है अब हम इधर आते हैं तो यह है हमारा ओफिस यहां पर बैटके मैं अपना वीडियो इडिट करती हूं इंटरनेट राउटर भी लगा हुआ है यहां यहीं से मैं अपना वीडियो भी अपलोड करती हूं और इंटरनेट से जूरी हुई वर्क यहीं से कर लेती हैं अब हम इधर आते हैं यहां पर जरूर बताना हाँ, यहाँ पर मेरे बेटे के ट्वाइज रखे हुए हैं हमने, यह रिमोट कंट्रोल यूनिट है, जो भी गेश्ट है विजिटर्स आते हैं, वो पहले नीचे बिल्डिंग के में इंट्रांस से, और मेरे घर के बाहर दोनों जगा से डोर ओपेन करने के तो है न बहुत ही कमाल की चीज मानते हैं आप, अब चलते हैं आगे, कर्टेन हटाने के बाद यह है, पेपर इस्क्रीन डोर, इसे भी हटा देती हूँ मैं, एक्चोली यह काफी स्मूथ और इजी वे में हटता है, इन सारे चीजों को मेरा बेटा ही हटाता है, उसे यह सब करना काफी अच्छा लगता है, इसके बाद इस नेट को मैं उपर कर देती हूँ, और विंडो को ओपेन करने के बाद कोरीडोड से बाहर का व्यू काफी अच्छा लगता है, काफी अच्छा सनलाइट आता है यहाँ पे, यहाँ पे मैं अपने गीले कपरे सुखाती हूँ, पूरे घर का सबसे बेस्ट पाटी एक कोरीडोर मेरे बेटे को काफी पसंद है, वो जब कभी रोता है तो यहाँ पे आने के बाद डेफिनेटली चुप हो ही जाता है, क्यों स्टार भी दिखते हैं उसे, रोड पे आती जाती गारिया भी वो यहाँ से देखता है, इस वज़े से उसे यह कोरीडोर काफी पसंद है, और कोरीडोर से कुछ इस तरह दिखता है मेरा घर, वाव क्या व्यूव है, यहाँ से एक डोड है, यह भी कोरीडोर ही है, बट इसके चारों तरफ ग्लास लगे हुए है, तो बच्चों के लिए यह काफी सेफ है, और हर्स को तो यह जगव भी काफी पसंद है, खास करके ठंड में वो बीना बाहर निकले ही बाहर का पूरा व्यूव देख लेता है, और अब मैं फिर से आ गई हूँ लिविंग रूम में, यह डोड लिविंग रूम के तरफ से है, तो हमारा कोरीडोर लिविंग रूम से कुछ इस तरह दिखता है, अब मैं आपको अपना बेडरूम दिखाती हूँ, पेपर इसक्रीन डोर को ओपिन करने के बाद, ओ माई गॉड कितना सुन्दर नजारा है बेडरूम का, एक्चॉली हमने सेलिंग लाइट अन नहीं किया है, सिर्फ टेवल लाइट ही अन है, और साइध इस वज़े से भी इसका ओवर ओल लुक काफी अच्छा लग रहा है, और अब मैं सेलिंग लाइट अन कर रही हूँ, आपको कैसा लगा कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा, ये है हमारा वर्ड्रोब, ये बेट भी काफी खास है, ये मूवेवल है, इसके नीचे छोटे छोटे बट बहुत ही श्ट्रॉंग वील लगे हुए हैं, जिसके कारण हम असानी से इसे एक जग़ से दूसरे जग़ मूव करा सकते हैं, अब चलिए मैं आपको कीचेन दिखाती हूँ, सबसे पहले मैं इसका ये बेश्ट चीज दिखाती हूँ, हॉट वाटर के लिए रिमोट कंट्रोल यूनिट लगा हुआ है, जिससे हम कीचेन के वाटर टेम्प्रेचर को कंट्रोल कर सकते हैं, और ये फायर एस्ट्यूइंग गुशर है, यहाँ पर इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कैसे यूज करना है, इलेक्ट्रोनिक अप्लाइन्स के सारे एंसी भी इस कैबिनेट में है, यह सारे सेंसर लगे हुए है, यहाँ यहाँ पर सारे चीजों में सेंसर लगे होते हैं, यह है माइक्रोवेव ओवन, यहाँ इंस्ट्रक्शन दिया गया है, यह हमारा रेफ्रीजरेटर है, जिसे मैं खोल के दिखाती हूँ, यह दोनों डिफ्रीजर है, जैसा कि आप लोग जानते ही होंगे, इसमें हमने फ्रोजन आइटेम्स रखे हुए हैं, और उपर वाले सेक्शन को दिखाते हैं, इधर सारे चॉकलेट मेरे बेटे का फेबरेट हमने रखे हुए हैं, इधर सारे जूस, कॉल्ड रिंग्स, दही और दूद वगएरा रखे हुए हमने, इधर स्वीट्स रखे हुए हैं, इसमें से कुछ हमने खुद बनाई हैं और कुछ मार्केट से लिए हैं, नीचे हमने सबजी, फ्रूट्स वगएरा रखे हुए हैं, और इस वाले में हमने कुछ फ्रूट्ट और होमेड दही रखा हुए हैं, तो यह है हमारे फ्रीज का इंसाइड व्यू, अब आगे बढ़ते हैं, यह जो चीज आपको दीख रही है, यह भी बड़ी ही यूनिक चीज है, यह डिस्पोजर है, यह स्टार्ट बटन प्रेस करने पर कुछ ग्राइंड हो रहा है, एक्चोले इसके अंदर जो भी कच्रा चला जाता है, बरतन्थ होते समय, उसे ग्राइंड करके फ्लस आउट करते हैं, इस डिस्पोजर के थ्रू, तो है न बहुत ही यूनिक चीज, जापान में ऐसे छोटे छोटे और बड़े भी यूनिक चीजे मिलती हैं, जिसे हमने इं इस वाले रोड में हमने कुछ बिस्किट्स और स्नेक्स रखे हुए हैं, और इधर भी हमने काफी सारी चीजे रखे हुए, आप देख सकते हैं, जैसे कि अचार, टी, कॉफी वगएरा इधर हमने सारे मसाले रखे हुए हैं, आप देख सकते हैं, और नीचे वाले सेक्शन में हमने कप और ग्लासें रखे हुए हैं, अब हम चलते हैं आगे, यह हमारे गेस इस्टोब है, यहाँ पर उसका स्विच है, बच्चों के सेफटी का ध्यान रखते हुए, यहाँ पर लॉक भी दिया हुए हम इसे यूज करने के बाद लॉक कर देते हैं यह है यह है ग्रील यहां पर हमने सारे ग्रोसरी आइटम्स रखे हुए हैं सब हम इंडियन एस्टोर से ही लेते हैं क seu बायगा रखेते हैं सब लिए लॉक भी करदो हैं इधर हम अपने क्रोकरी और फ्राइपीन्स वगएरा रखे हुए है और इस वाले ड्रॉवर में हमने इस्पून, फॉक, नाइप वगएरा रखे हुए है और इधर भी हमने काफी सारे बरतन रखे हुए है कीचेन के लिए यूज होने वाले नाइफ और सीजर को हमने यहाँ पर रखे हुए है और यह जो आपको बड़ा सा कुछ दिख रहा है यह मोटर है इसके थुरू ही ग्राइंड होता है यह सिंग से अटेच्ट है काफी स्ट्रॉंग है यह दर हमने चावल, ओयल, किचन टॉवल, आलू और प्याज रखे हुए है हमने डोर को बंद कर दिया है कुछ इस तरह का है मेरे किचन के इंसाइड व्यूव तो चलिए अब मैं अपना लगजोरियस ट्वैलेट का सेर कराती हूँ यह हमारा ट्वैलेट यहां पर ट्वैलेट पेपर टॉवल सब कुछ एविलेबल है यह हमारा ट्वैलेट सीट बिल्कुल नीड एंड क्लीन है आप बाजू में देख सकते हैं कि यहां पर कंट्रोल बोर्ड ट्वैलेट सीट के साथ अटेस्ट है यह तो ऐसा लगता है कि फ्लाइड में प्वैलेट के सामने कंट्रोल बोर्ड हो इससे basically आप toilet seat का temperature and water का temperature adjust कर सकते हैं सर्दी के मौसम में अपने मर्जी के अनुसार seat का temperature और water के temperature को भी बढ़ा सकते हैं जिससे सर्दी के दिनों में भी toilet use करने में कोई problem नहीं होती है और आराम दे होता है इतना ही नहीं इस control board के through sour के position को आगे पीछे कर सकते हैं और sour के water force को भी low, medium, high में adjust कर सकते हैं इस seat के साथ three types के sour attached हैं आप अपने अनुसार इसका use कर सकते हैं अब आप समझ गए होंगे कि यहाँ पे toilet जाने में भी कितना सुकून मिलता है जो कि words में बताया नहीं जा सकता है मैं recommend करूंगे कि आप अपने life में कम से कम एक बार इस तरह के toilet का use जरूर करें जो कि basically जपान में आपको देखने को मिलेगा अब चलिए अपने washroom का share कराती हूँ मैं जो bathroom in a space का feeling देता है तो देखते हैं इसमें क्या क्या है लाइट्स को on कर देती हूँ सबसे पहले washing machine है जो कि fully automated है washing के लिए जो water use करते हैं हम उसके temperature को control कर सकते हैं ठंडा या गरम washing machine के बाजू में एक vacuum cleaner देख सकते हैं आप अब आप सुंदर सा washing table with basin देख सकते हैं basin के जश्ट उपर एक बड़ा सा आइने का वाल देख सकते हैं जिसमें अपने पूरे बदन को उपर से नीचे तक आसानी से देख सकते हैं यहां पर हमने अपना टूथ ब्रस और टूथ पेस्ट रखा हुआ है वासिंग के लिए आप ठंडे और गरम पानी का यूज कर सकते हैं जो कि इस साइड में गरम आता है और इस साइड में ठंडा आता है चलिए देखते हैं इस आइने के बैक में क्या है अरे वाह इसके उपर से नीचे तक कॉस्मेटिक आइटम्स ही भड़े परे है इसमें वासिंग के लिए बहुत सारे सामान है और इधर तो ट्रीमर ही भड़ा पड़ा है तीनों मीरर को एक साथ ओपिन करने पर कितना अच्छा भ्यूव आ रहा है अब इसे मैं बंद कर देती हूं और बेसिन के नीचे ड्रॉवर को देखते हैं इसे हम एसे स्टोरेज यूज करते हैं बाथरूम के लिए यह है मेरे वास्रूम का नजारा जो की ऊपर देखने पर इसके लाइट्स चांद जैसा प्रतीत होता है तो अब चलिए फाइनली हम अपने लग्जूरियस बाथरूम को दिखाते हैं मेरे बाथरूम के डोर के पास एक रिमोट कंट्रोल यूनिट बाथरूम के हीटर एंड रायर के लिए लगा हुआ है दरवाजा खोलते ही एक स्कूर शेप में विंडो देख सकते हैं जो की मेरे बाथरूम के नजारा में चार चांद लगा देता है नहीं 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 5 x 5 25 चांद लगाता है आप यहां पर देख सकते हैं एक कंट्रोल यूनिट लगा हुआ है जिससे आप बाथरूम के वाटर टेंपरेचर को कंट्रोल कर सकते हैं आप यहां से कॉल भी कर सकते हैं वाओ कितना अच्छा टब है टब के जस्ट उपर सेलिंग में आप एक अप्लाइंस देख रहे होंगे जो कि हीटर एंड ड्रायर है जिसका ऑप्रेशन आप दर्वाजे के बाहर लगे हुए रिमोट कंट्रोल से कर सकते हैं बेसिकली सर्दी के दिनों में हम इस हीटर का यूज करते हैं जो कि पूरे बाथरूम को एक बहुत ही कॉमफर्टेवल इन्वार्मेंट देता है जबकि ड्रायर का यूज गीले कपरे को ड्राइ करने के लिए करते हैं इतना ही नहीं कभी कभी तो इस ड्रायर का यूज असनान करने के बाद बदन को सुखाने में भी कर लेते हैं अब आपको पता चल गया होगा कि यह सूटिंग मैं अपने स्मार्ट फोन से कर रही हूँ जो कि इस बाथरूम मीरर में दीख रहा है अरे मैं तो एक बात बताना भूली गई मैं बहुत चल्द एक वीडियो लेकर के आने वाली हूँ निनोमिया हाउस से रिलेटेड जो की टेन स्टोरी बिल्डिंग है और मेरा भी अपार्टमेंट इसी में सेकेंड फ्लोर पे है इस आने वाले वीडियो में मैं निनोमिया हाउस के बहुत सारे फेसिलिटीज के बारे में बताऊंगी जो काफी इंटरस्टिंग होने वाला है इसे देखना ना भूले तो फ्रेंड कैसा लगा मेरा अपार्टमेंट क्या आप अपने अपार्टमेंट का डिजाइन इस तरह का कराना चाहेंगे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सेयर जरूर कीजिएगा साथ ही अगर इस चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजिएगा मिलते हैं अगले इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाबाई